जब सुर खनकते हैं बेजान साजों से, आवाज के पंखों पर उड़ने लगता है कोई गीत जब। झूम झूम लहराते हैं ये दिल क्योंकि संगीत दिलों का उत्सव है। दोस्तों, यूँ तो ये उत्सव जीवन के हर पल में सांस लेता है। जो संगीत को जीवन मानकर चलता है वो जीवन के हर पल को आनंद के साथ जी पाता है। किसी कवि ने कहा भी तो है कि संगीत का जो प्रेमी वो किस्मत वाला है। संगीत में जीवन का हर रंग समाया है। Ek Mulakaat Zaroori Hai कि विश्व संगीत दिवस विशेष एपिसोड में मैं यानी आपका दोस्त, आपका साथी Sajeev Sarathie आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, संगीत एक महासमुद्र की तरह है, अतः अनंत। इसके सैकड़ों हजारों आयाम हैं, मगर आज हम पॉपुलर music यानी फिल्मी गीतों में सजे जीवन के कुछ मुख्तलिफ रंगों की बात करेंगे। ये फिल्मी गीत हमारे हर सफर के हमसफर हैं, हमारे हर फीलिंग्स की आवाज़ हैं, हमारे हर एहसास को शब्द देते हैं और उन्हीं एहसासों की सुर में लिपटी अभिव्यक्ति हैं। तो चलिए संगीत के साथ अलग-अलग रंगों का आनंद लेते हैं आज संगीत रियलिटी शो के दो दिग्गज कलाकारों के साथ। स्वागत कीजिए abhijitghoshal और manjeeraganguly, जिनकी मधुर आवाजों से सजने वाली है आज की हमारी महफिल।
नमस्कार, मैं हूँ abhijitghoshal. Radio Playback India के सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार।
हेलो, मैं हूँ manjeeraganguly. आप सभी श्रोताओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार।
अभिजीत और मंजीरा, इससे पहले कि हम सुरों के सात रंग आप दोनों की आवाजों में सुने, विश्व संगीत दिवस पर आज आप दोनों से एक बेसिक सा सवाल पूछना चाहूंगा। What is music for you?
संगीत मेरे लिए क्या है ये बोलने के लिए मैं एक उदाहरण देना चाहूँगा कि मैं स्टेट बैंक में मैनेजर था, प्रोबेशनरी ऑफिसर होके ज्वाइन किया था और वो नौकरी पाँच साल के बाद रिज़ाइन करके मैं संगीत में आ गया। तो मेरे लिए संगीत ऐसा ही कुछ है कि इसके लिए मैं एक बैंक मैनेजर की नौकरी छोड़ के इसमें आया हूँ। बाकी आप शब्दों में इसको पिरो लीजिए इस पूरे भाव को, ठीक है? <laughs>
<laughs> So according to me, music is my religion, my worship. It's divine, it's godly. As we all know, music की कोई भाषा नहीं होती है, because कोई भी प्रांत के किसी भी इंसान के साथ आप म्यूजिकली बहुत ईजिली कनेक्ट कर सकते हो, चाहे आपको वो भाषा पता है या नहीं, पर वो इंसान आपके फीलिंग्स को समझ जाएंगे आपके music के through, because he or she will understand the essence of music. Music is so easy and so touching straight to your heart. Uh, and specially for me, music is my best companion, क्योंकि चाहे खुशी हो या गम हो, मैं अकेली हूँ, फिलोसॉफिकल मूड में हूँ, फ्रेंड्स के साथ हूँ, फैमिली के साथ हूँ, हर एक इमोशन के साथ, हर एक सिचुएशन के साथ music जुड़ा हुआ है। So yes, for me music is everything from morning till night. I talk about music, I think about music, I do my riyaz, I listen to music. I am always always occupied with music. So yes, music is my god.
ग्रेट। तो सबसे पहला रंग जीवन का, जिसके बिना तो जीवन ही अधूरा है। जी हाँ, प्रेम। और प्रेम पर फिल्मी संगीत में हमारे हजारों हजारों गीत बने हैं। इस रंग से जुड़ा आप कौन सा गीत सुनाना चाहेंगे? अभिजीत, पहले शुरुआत आपसे ही करते हैं।
प्रेम की अभिव्यक्ति bollywood में बहुत अच्छे अच्छे गानों से हुई है। एहसान तेरा होगा मुझ पर मुझे कैसा गाना लगता है, बहुत बहुत गाने हैं। मैं दिल हूँ एक अरमान भरा, ये भी तलत महमूद जी का गाया हुआ। बेकरार करके हमें यूं न जाइए, मन्ना दा के इतने सारे, प्यार हुआ इकरार हुआ। किशोर दा का एक गाना मैं प्रेम के इस पर्व पे गाना चाहूंगा। यूं नहीं मिलते हैं यार यार से, दे मुझे प्यार का जवाब प्यार से, धड़कने हुई जवां वक्त भी है मेहरबान, फिर ये कैसी दूरियां, बोलो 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 बोलो। एक मैं और एक तू, दोनों मिले इस तरह, हाँ एक मैं और एक तू, दोनों मिले इस तरह, और जो तन मन में हो रहा है ये तो होना ही था।
Great song Abhijit. Now over to you Manjeera.
Romance is one of the most important aspect of Bollywood movies. Film है तो रोमांस है, चाहे वो मर्डर मिस्ट्री हो, सस्पेंस थ्रिलर हो, फैमिली ड्रामा हो, रोमांस इज इनएविटेबल। और क्यों ना हो, it is one of the most most beautiful feeling and emotion of our life, isn't it? प्यार जिंदगी है। So obviously, uh, we have stupendous number of beautiful romantic songs, uh, in Hindi movies, और उसमें से एक को चुनना बहुत मुश्किल है। I have so many favorites. But, um, the song which I've selected today to present in front of you all is special and is very apt, uh, in these days because monsoon is going on. और मेरे लिए तो बारिश is the most romantic season of the year, isn't it friends? I am sure मेरे जितने सुनने वाले होंगे आप सबके बारिश के साथ रोमांस के कुछ खट्टे मीठी यादें, मेमोरीज जरूर होंगे, इजंट it? सो लीजिए, this song is specially dedicated to all of you. भीगी भीगी रातों में, मीठी मीठी बातों में, ऐसी बरसातों में कैसा लगता है, ऐसा लगता है तुम बनके बादल मेरे बदन को भिगो के मुझे छेड़ रहे हो, छेड़ रहे हो। ऐसा लगता है तुम बनके बादल मेरे बदन को भिगो के मुझे छेड़ रहे हो, छेड़ रहे हो।
सुपर्ब। लता किशोर का ये डुएट वाकई कितना मस्ती भरा है। तो जिस प्रकार प्रेम गीत हर फिल्म का हिस्सा होते हैं, लगभग उसी तरह हर फिल्म में एक ना एक दर्द भरा विरह का गीत भी होता है। तो अगला रंग है दर्द, इस पर आप क्या बोलना चाहेंगे?
जैसा मैंने कहा कि विरह भी प्रेम का एक बहुत अभिन्न अंग है, तो तू ही रे एक ऐसा गाना है जो अद्भुत क्रिएशन है रहमान साहब का और विरह पे है, तो मैं तू ही रे गाना चाहूंगा। इन सांसों का देखो तुम पागलपन के, आए नहीं इन्हें चैन, मुझसे ये बोली मैं राहों में तेरी अपने बिछा दूं ये नैन, इन ऊंचे पहाड़ों से जा दे दूंगा मैं गर तुम ना आई कहीं, तुम उधर जानम उम्मीद मेरी जो तोड़ो, इधर ये जहां छोड़ू मैं, मौत और जिंदगी तेरे हाथों में दे दिया रे, मौत और जिंदगी तेरे हाथों में दे दिया रे, तू ही रे तू ही रे, तेरे बिना मैं कैसे जीऊं, आजा रे आजा रे, इन सांसों में बस जा तू।
क्या बात है अभिजीत भाई, गजब गाया है आपने। मंजीरा, आपसे जानना चाहूंगा कि जब हम सैड सॉन्ग की बात करते हैं तो वो कौन सा आर्टिस्ट है जो सबसे पहले आपके जहन में आता है?
Geeta Dutt, one of my most favourite singers. एक तरफ उनके प्लेफुलनेस वाली, चुलबुली वाली सिंगिंग, लाइक मेरा नाम चिन चिंचू, बाबूजी धीरे चलना एंड मैनी मोर। दूसरी तरफ उनकी ये डीप ठहराव वाली सिंगिंग। बचपन में my dad used to play this song. The very moment I heard it, it became one of the closest songs to my heart. To me it is the epitome of sad songs. बेकरार दिल इस तरह मिले जिस तरह कभी हम जुदा न थे, तुम भी खो गए, हम भी खो गए, एक राह पर चल के दो कदम, वक्त ने किया क्या हसी सितम, तुम रहे न तुम, हम रहे न हम।
वाह, बर्मन दा की मास्टरपीस कंपोजिशन, जिसको आज भी सुनो तो हम उस दर्द को, उस बिछो के दर्द को महसूस कर पाते हैं। एक और रंग है जीवन का जिसे हम हास्य कहते हैं, यानी हल्के फुल्के मजाकिया रंग वाले गीत। ये थोड़ा दुख वाली बात है कि आजकल इस तरह के गीत कम सुनाई पड़ते हैं, लेकिन पुराने गीतों में से कोई खिलखिलाता मुस्कुराता हुआ गीत अगर आप गाना चाहें तो वो कौन सा गीत होगा अभिजीत भाई?
हास्य के अच्छे गाने कुछ इधर भी आए हैं। बम बम बोले ऐसा गाना था, देन बदतमीज दिल माने ना माने ना ऐसा गाना था। ऑब्वियसली पड़ोसन के गाने तो मतलब अद्भुत ही थे। हास्य और बच्चों की साहित्य पर आधारित एक गाना मैं थोड़ा सा सुना सुनाना चाहूँगा। हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय जी का लिखा हुआ है और अशोक कुमार जी का गाया, बहुत रेयर सा है। एक फिल्म आई थी आशीर्वाद, रेलगाड़ी के बारे में, रेलगाड़ी की पूरी जर्नी के बारे में छोटा सा सुनाता हूँ। रेलगाड़ी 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 छुक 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 छुक, बीच वाले स्टेशन बोले रुक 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 रुक, धड़क धड़क लोहे की सड़क, धड़क धड़क लोहे की सड़क, छुक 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 छुक, फुलाए छाती पार कर जाती, बालू रेत आलू के खेत, बाजरा धान बुड्ढा किसान, हरा मैदान मंदिर मकान चाय की दुकान, छुक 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 छुक, पुल पग डंडी टीले पे झंडी, पानी का कुट पंछी का झुंड, झोपड़ी झाड़ी खेती बाड़ी, बादल धुआं मौत कुआं, कुएं के पीछे बाग बगीचे, गांव में मेला भीड़ झमेला, टूटी दीवार टट्टू सवार, छुक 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 छुक, बीच वाले स्टेशन बोले रुक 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 रुक, धड़क धड़क लोहे की सड़क, धड़क धड़क लोहे की सड़क, छुक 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 छुक। Thank you.
<laughs> दादा मुनि का गाया ये गीत शायद पहला रैप सॉन्ग होगा हिंदी फिल्मों का।
कॉमिक जो जॉनर है वो लड़कियों के लिए बहुत रेयर हुआ करता था। It was mostly given to male singers, but legendary singers like AshaBhosle, Geeta Dutt, they have done wonders with this genre. उनके जो ये कॉमिक जॉनर्स के सॉन्ग्स है वो actually became the study material for the aspiring singers.
This particular song which I am going to present from the film Karwaan is one of the best comedy songs of Bollywood movies which has been amazingly rendered by Asha ji. And Asha ji के जो वो खूबियाँ है like you know copying the actress actress's tone वो बहुत ही अच्छे से झलकता है इस सॉन्ग में। दैया ये मैं कहाँ आ फंसी, हरे फंसी, कैसी फंसी, रोना आवे ना आवे हँसी, पापे बचा लो तुसी। हाँ। दैया ये मैं कहाँ आ फंसी, हरे फंसी, कैसी फंसी, रोना आवे ना आवे हँसी, पापे बचा लो तुसी। हाँ ला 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 हाँ।
वाह एक्सलेंट सुपर मंजीरा। तो अभी तक हम तीन रंग में सजे गीत सुन चुके हैं। आगे बढ़ते हैं चौथे रंग की तरफ़। अगला रंग है ऐसे गीत जिसमें कोई गूढ़ फलसफे की बात हो या फिर कोई आगे बढ़ने वाली प्रेरणा की बात हो, यानी कि मोटिवेशनल या फिलोसफिकल। तो ऐसे गीतों में से आप दोनों कौन सा चुनेंगे? मंजीरा, आपसे शुरुआत करते हैं इस बार।
ज़िंदगी में कई अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं but we should keep ourselves motivated जो हार मान लेते हैं वो दुखी हो जाते हैं फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। बट जो लड़ते रहते हैं people who keep struggling and striving for better they win in the end Mister India film में एक बहुत ही प्यारा कंपोजिशन है LaxmikantPyarelal जी के। KishoreKumar जी ने गाया है। बच्चों के लिए गाया गया था फ़िल्मों में but I think this song stands true for every individual ज़िंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। ज़िंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। थोड़े आँसू है, थोड़ी हँसी, आज गम है तो कल है खुशी। ज़िंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है।
Indeed a great great song. Abhijit भाई, कोई गूढ़ फलसफे वाला गीत आप भी सुझाएँ?
गूढ़ फलसफे की बात जब आती है तो गूढ़ फलसफे में कई दुख भरे गाने भी हैं, कस्मे वादे प्यार वफा जैसे गाने, पर मैं अमूमन दुख वाले पैटर्न्स को अवॉइड करता हूँ। एक मैं गाना सुना रहा हूँ आपको, शैलेंद्र जी का है, अद्भुत फिलॉसफी है। मेरे लाइफ की भी ये फिलॉसफी है और हमारे कई लोगों के लाइफ की यही फिलॉसफी होती है। सुनते हैं। रिश्ता दिल से दिल के एतबार का, जिंदा है हमी से नाम प्यार का, कि मर के भी किसी को याद आएँगे, किसी के आंसुओं में मुस्कुराएँगे, किसी को हो ना हो हमें तो एतबार, जीना इसी का नाम है। किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है। सोचिए, प्यार और किसी के प्रति एक मानवता से संबंधित जो विचार है इस गीत में, अद्भुत है ना। किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, तो जीना इसी का नाम है। काश हम सब लोग इसको मान सके और इसी पे चल सके।
कमाल की महफिल जमी हुई है दोस्तों। सुरों की इस बज़्म में हम अगला रंग लेकर आ रहे हैं शेर व शायरी का, यानी कि गज़लों और नज़मों का। तो इस जॉनर में कौन सी गज़ल या नज़्म चुनेंगे आप दोनों? Let's start with you Manjeera.
MadanMohan Saab is one of the legendary composers of Bollywood music industry and very versatile as well. But ghazal ये जो जॉनर है, मानिए जैसे वो अपने वश में कर चुके थे। सबसे ज़्यादा गज़लें music इंडस्ट्री को MadanMohan साहब ने दिया है और लता जी ने क्या खूब निभाए हैं उन सारे गज़लों को। They are all milestones in their own ways. And he used to pick beautiful poetries as well for his compositions. This particular song is written by Gulzar Saab. रुके रुके से कदम, रुके बार बार चले, रुके रुके से कदम, रुके बार बार चले, करार लेके तेरे दर से बेकरार चले, रुके रुके से कदम, रुके बार बार चले, रुके रुके से कदम।
वाह, ब्यूटीफुल इंडीड। गुलजार साहब की शायरी गजब। गज़ल तो हमारे अभिजीत भाई का भी फेवरेट जॉनर है। हाँ, I know it. Over to you Abhijit भाई।
गज़ल को जो समृद्धि मिली मेहंदी हसन साहब के समय, फिर गुलाम अली जी, जगजीत जी ने एक अलग ही आयाम दिया कि सिंपल शब्दों और इवन ऐसे शब्द जो हम आप यूज़ करते हैं उन चीज़ों को लेके भी गज़लें हो सकती हैं जो सबको पसंद भी आए, एक सिंपल सी कॉम्पोजिशन हो सकती है। तो गज़ल में मैं दो तीन अलग-अलग पंक्तियाँ प्रस्तुत करना चाहूँगा। किस किस को बताएँगे जुदाई का सबब हम, किस किस को बताएँगे जुदाई का सबब हम, तू मुझसे खफा है तो जमाने के लिए आ रंजिशी सही, दिल ही दुखाने के लिए आ रंजिशी। और इसी राग में होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो, बन जाओ गीत मेरे, मेरी प्रीत अमर कर दो। और जगजीत जी का यमन कल्याण में एक रेयर सा गाना है, मैं कैसे कहूँ जाने मन, मेरा दिल सुने तेरी बात, ये आँखों की सियाही, ये होठों का उजाला, यही है मेरे दिन रात, मैं कैसे कहूँ जाने मन। पंकज उधास जी ने भी गजलों को एक अलग रूपरेखा दी। हरिहरन जी ने बहुत बहुत क्लिष्ट गजलें गाईं, तो अनंत है ये भी।
रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए, गजब। क्या गाते हैं आप भाई साहब। <laughs> ओके, तो अब मैं जिस जॉनर की बात कर रहा हूँ वो आप दोनों का ही फेवरेट होना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि आप दोनों ही हरफन मौला वेल ट्रेंड सिंगर्स हैं। तो छठा रंग जिसकी हम बात करने जा रहे हैं वो है शास्त्रीय संगीत या लोक धुन पर आधारित गीतों की। बताइए आप, सबसे पहले मंजीरा आप ही बताइए कि आप कौन सा गाना सुनवाना चाहेंगे।
Classical music is the foundation for any singer, चाहे वो इंडियन क्लासिकल हो या वेस्टर्न क्लासिकल हो।
One should definitely get trained in classical music because वो आपको हेल्प करता है आगे जाके कोई भी स्टाइल, कोई भी जॉनर अडेप्ट करने में। I have always enjoyed being the student of Indian classical music which is very very rich. मैंने थोड़ा बहुत वेस्टर्न वोकल्स में भी तालीम लिया है। Bollywood music industry has given us, gifted us many semi classical numbers. पुराने बहुत सारे uh, गाने हैं जो दिल के करीब हैं, बट आज जो मैं प्रेजेंट करने वाली हूँ वो थोड़ा न्यू एज है, but it's equally nicely composed by Pritam ji and beautifully sung by Shreya Ghoshal.
আমি যে তোমার, শুধু যে তোমার, আমি যে তোমার। मेरी चाहते तो फिजा में बहेगी, जिंदा रहेगी होके फना। तननन तुम, तननन तुम, तननन तुम, तननन तुम, तान देरे तान देरे देरे ना, मेरे ढोलना सुन, मेरे प्यार की धुन, मेरे ढोलना। आ आ निसा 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 धनी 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 पद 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 गम पद नि निसा पनि निसा पनि निसा पनि निसा पनि निसा गम पद नि द पद नि द पद निसा गम पद नि द पद प म ग म ग रे स नि ध नि स ग म ग स ग म पद पद नि सा नि सा नि सा नि सा नि सा नि सा ध नि ध नि ध नि ध नि ध नि ग म पद नि द प म ग म पद नि द प म ग म प म ग म ग रे स रे स नि ध नि सा ध ध नि नि सा स ग ग म ग सा स ग ग म म ध ध नि ध ध नि सा ग ध नि ध नि ध नि ध नि ध प म ग म ध नि सा ध नि ध म ग म ग रे स नि ध नि स ग म ध नि ध नि ध प म ग म ग रे सा स ग म ध नि ध नि ध प म ग म ग रे सा ध ध नि नि सा स ग ग नि नि सा स ग ग म म सा स ग ग म म ध ग ग म म ध ध नि नि म म ध ध नि नि सा सा ध ध नि नि सा स ग। मेरे ढोलना सुन, मेरे प्यार की धुन, मेरे ढोलना। आ आ।
वाह Manjeera, it is so so beautiful. अच्छा अभिजीत भाई, आपकी आवाज़ में कुछ फोक सॉन्ग हो जाए।
लोक संगीत, फोक music, मिट्टी से जुड़े हुए इस मतलब जुड़ी हुई इस संगीत का bollywood में बहुत प्रभाव है और हमारे कॉमन सॉन्ग में, भजनों में भी बहुत प्रभाव है। तो गुजरात का संगीत, लोक संगीत और महाराष्ट्र का लोक संगीत, लावणी का काफ़ी प्रयोग हुआ है। और मैं क्योंकि उत्तर प्रदेश से हूँ तो प्रयागराज की एक चीज़ सुनाता हूँ। ओ खई के पान बनारस वाला, खुली जाए बंद अकल का ताला। ओ खई के पान बनारस वाला, खुली जाए बंद अकल का ताला। फिर तो ऐसा करे धमाल, सीधी कर दे सबकी चाल। ओ छोरा गंगा किनारे वाला, ओ छोरा गंगा किनारे वाला। ओ खई के पान बनारस वाला। और यूपी का ही फोक है, चलत मुसाफिर मोहलियो रे पिंजरे वाली मुनिया, चलत मुसाफिर मोहलियो रे पिंजरे वाली मुनिया।
दोस्तों, संगीत के इस सुहाने सफ़र के आज के इस स्पेशल एपिसोड का आखिरी यानी सातवां रंग है भक्ति भाव का। प्रेम जब लौकिक दायरों से ऊपर उठ जाता है तो भक्ति बन जाता है। फिर वो भक्ति चाहे परमेश्वर की हो या फिर जननी जन्मभूमि के लिए हो। चलिए अब इस सातवें रंग की भी कुछ चर्चा हो जाए। शुरुआत अभिजीत से।
देशभक्ति एक ऐसा जज्बा है जो हमारे देश में तो यही मातृभक्ति है और वही देशभक्ति है। तो मनोज मुंतशिर जी के लिखे हुए इस गाने को, मतलब बहुत साल बाद एक ऐसा गाना आया जो अक्रॉस द जनरेशन्स वैसा ही फेमस हो गया जैसा एक समय ऐ मेरे वतन के लोगों फेमस हुआ था। मैं देशभक्ति के लिए उसको ही गाना चाहूंगा। ओ हीर मेरी तू हंसती रहे, तेरी आंख घड़ी भर नम ना हो, मैं मरता था जिस मुखड़े पे कभी उसका उजाला कम ना हो। ओ माई मेरी क्या फिक्र तुझे, क्यों आंख से दरिया बहता है, तू कहती थी तेरा चांद हूँ मैं और चांद हमेशा रहता है। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। ओ हो, ओ हो, वो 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 वो।
यस भाई, you are right, this song for me also is the song of the decade. आपने जिस अंदाज में इसे गाया है वो सुनकर तो वाकई मज़ा आ गया, और जिस तरह से आपने इसको निभाया है वाकई इट्स कमांडेबल रियली। वेल, भक्ति भाव की ही बात करते हैं तो ओवर टू you मंजीरा, आप क्या कहना चाहेंगे?
We all are going through a very difficult time because of this deadly pandemic, COVID-19. It is our battle and we have to fight it out together in harmony. So let's pray for a better and brighter future. Let's pray that these hazardous times, hard times, just pass away as soon as possible. आइए ये प्रार्थना हम सब मिलके करते हैं। हो पालन हारे, निर्गुण और न्यारे, तुमरे बिन हमरा कोनो नाही। हमरी उलझन सुलझाओ भगवन, तुमरे बिन हमरा कोनो नाही। तुम्हरे हमका हो संभाले, तुम्हरे हमरे रखवाले, तुमरे बिन हमरा कोनो नहीं, तुमरे बिन हमरा कोनो नहीं। ओ पालनहारे, हो पालनहारे, पालनहारे।
दोस्तों, गायकी के आकाश पर चमकते इन दो उच्च कोटि के कलाकारों से आपने जीवन के सात रंगों में ढले गीत सुने, पर मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इन गीतों को सुनते हुए आपको अपने जीवन के सात नहीं बल्कि सत्तर रंगों की महक मिली होगी। बीते आधे घंटे जो संगीत से सराबोर थे उसमें डूबकर अगर आपको आनंद आया हो तो यकीन मानिए आप अपने जीवन के हर पल को यूँ ही आनंद के साथ बिता सकते हैं। विश्व संगीत दिवस पर मेरा तो संदेश यही होगा आपके लिए कि हर पल को म्यूजिकल कर लीजिए, फिर देखिए जिंदगी कैसे मैजिकल हो जाएगी। अभिजीत और मंजीरा, आप दोनों का तहे दिल से शुक्रिया आज की इस महफिल को यूँ सदाबहार करने के लिए। जाते जाते आप भी विश्व संगीत दिवस पर अपने चाहने वालों के नाम एक म्यूजिकल संदेश देते जाइए।
Radio Playback India के सारे श्रोताओं को abhijitghoshal की तरफ से WorldMusicDay की बहुत सारी शुभकामनाएँ। आज के इस एपिसोड को और भी म्यूजिकल, और भी एंटरटेनिंग, और भी इंफॉर्मेटिव, एजुकेटिव बनाने के लिए। सजीव भाई को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतने सारे अलग अलग रंगों को चुना और प्रेम के टॉपिक पे ही, प्रेम के विषय पे ही हम लोग इतनी देर तक बातें करते रहे। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सबको बहुत आनंद आया होगा। सब सुखी रहिए और खुश रहिए, अच्छा music सुनते रहिए। जो music आपको अच्छा लगता हो उसे अवश्य सुनिए और साथ में उसमें थोड़े से मेडिटेशन को, थोड़े से प्राणायाम को, थोड़े से रिलैक्सिंग music को भी स्थान दे दीजिए और अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।
I would like to wish all the listeners of Radio Playback India a very happy WorldMusicDay. गाते रहिए, गुनगुनाते रहिए, music से बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता, है ना? और on this day specially all the artist of the world should pledge to gift the beautiful listeners quality music, good music. मुझे बहुत अच्छा लगा आज यहाँ पे आके कुछ बातें शेयर करके, कुछ गाना गा के। So thank you so much for inviting me. You all take care, stay happy, stay blessed, stay positive and stay musical.
नमस्कार, यह है Radio Playback India.
Radio Playback India. Radio Playback India. Radio Playback India.